नमस्कार, मैं सुनीता KATHA MANTHAN में आप सबका स्वागत करती हूँ। KATHA MANTHAN में आज सुनिए मन्नू भंडारी जी की कहानी अंकुश। मन्नू भंडारी जी की अन्य कहानियाँ आपको हमारी प्लेलिस्ट से मिल जाएंगी, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ जाकर के चेक कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं कहानी अंकुश। मिसेस चोपड़ा ने नेल पॉलिश का ब्रश अपने लंबे नोकीले नाखूनों पर फेरते हुए कहा, आजकल तुम्हें पम्मी में कोई खास चेंज नज़र नहीं आता? फाइल पर आंखें टिकाए टिकाए ही चोपड़ा जी ने पूछा, कैसा चेंज? यही कि हम लोगों से कतराती है, सारे दिन कमरे में घुसी बैठी रहती है, ना कहीं आना ना जाना। चोपड़ा हंस पड़े। यह तो उम्र ही ऐसी होती है कि आदमी बाहरी दुनिया से कटकर अपनी ही दुनिया में रहना पसंद करता है। एडोलेसेंस या मुझे तो कुछ और ही बात लगती है। गंभीर साहब का लड़का आया हुआ है ना दो महीने से, तब से देखती हूँ उस घर उस घर के चक्कर बहुत लगने लगे हैं। साहब तार आया है। नौकर ने बात बीच में ही काटकर बड़े अदब से तार का लिफाफा चोपड़ा के सामने पेश किया। तार? किसका तार? मिसेस चोपड़ा ने तार के लिफाफे को उत्सुकता से देखते हुए पूछा। शाम की गाड़ी से पापा आ रहे हैं, तार को वापस लिफाफे में डालते हुए चोपड़ा ने कहा। पापा? पापा अभी क्या करने आ रहे हैं? भौं पर तीन बल चढ़ाते हुए मिसेस चोपड़ा ने पूछा। यह सब तो इसमें लिखा नहीं, और चोपड़ा ने नजरें फिर फाइल में गड़ा दी। अभी तो आने की कोई बात नहीं थी, कितने दिन ठहरेंगे? मिसेस चोपड़ा को गुस्सा आ रहा था कि चोपड़ा हर बात को इतने सहज भाव से क्यों लेते हैं, और फिर एकाएक कुछ याद करते हुए बोली, लो और लो, आज से तो कुक भी एक सप्ताह की छुट्टी पर जा रहा है। मैं तो बाबा मर जाऊंगी दोनों समय का खाना बनाते बनाते। उनके मरने की इस धमकी ने भी चोपड़ा को जरा सा विचलित नहीं किया, तो खींचकर बोली, उनको कम से कम लिखकर या ट्रंकल करके एक बार पूछ तो लेना चाहिए था ना कि इस समय आए या नहीं, दूसरों की भी तो कोई सुविधा असुविधा हो सकती है। कैसी बात कर रही हो, यह घर उनका है, जरूरी है कि अपने घर में भी आदमी पूछ कर आए। शब्द चाहे जो हो, स्वर में गुस्सा कतई नहीं था, इसलिए मिसेस चोपड़ा का हौसला बढ़ा। मनोहार करती सी बोली, हो सके तो तुम अभी ट्रंक करके मना कर दो ना। इस बार चोपड़ा ने फाइल बंद की और मिसेस चोपड़ा की ओर नजरें टिका दी। उनकी नज़रें हमेशा शब्दों से अधिक मारक रहती हैं, फिर भी वे अपने को भरसक संयत करके बोले, जानती हो पापा हमेशा ऊंचे से ऊंचे ओहदे पर रहे हैं, पूरे सहाबी ठाट बाट के साथ, लेकिन उनके घर में यदि रात को बारह बजे भी कोई आ जाता था, गांव देहात के से दूर का मामूली सा रिश्तेदार भी, उसे भी वे सिर आंखों पर लेते थे। ऐसे आदमी को मैं मना कर दूं और वह भी अपने ही घर आने के लिए? होश में तो हो तुम?
मिसेस चोपड़ा चुप। बीना की ऐसी चुप्पी का मतलब चोपड़ा खूब अच्छी तरह समझते हैं, इसलिए जल्दी ही स्वर को सहज बनाकर हंसते हुए बोले, तुम इतना घबराती क्यों हो? बाहर के आदमी तो है नहीं, घर के ही हैं, उन्हें तो खाने पीने का भी कोई शौक नहीं, जो भी बना दोगी प्रेम से खा लेंगे। यूं शायद मिसेस चोपड़ा चुप रहते रह जाती, लेकिन मिस्टर चोपड़ा की यह लापरवाही देखकर फिर खींच पड़ी। हाँ, तुमने तो बस आराम से बैठे बैठे कह दिया कि घबराती क्यों हो, करना तो सब मुझे ही पड़ेगा। अभी विनय को आए दो ही दिन हुए थे, सोचा था पिकनिक वगैरह करेंगे, उसे घुमाएंगे, क्लब के प्रोग्रामों में जाया करेंगे। बच्चा छः महीने में तो घर आता है, पर अब, और बात अधूरी ही छोड़कर गुस्से में उन्होंने इतनी मेहनत से लगाई नील पॉलिश पहुंच डाली। मिस्टर चोपड़ा चुपचाप उठे और तैयार होकर मिल चले गए। डेढ़ बजे लंच के लिए घर आए तो देखा रोज की तरह चेहरे पर स्वागत की मुस्कान लपेटे मिसेस चोपड़ा दरवाजे पर नहीं खड़ी हैं। पता लगा वे अंदर काम कर रही हैं, तो बिना आवाज़ दिए ही वे प्रतीक्षा करने लगे। पर जब दो बजे तक वे बाहर नहीं आई तो उन्होंने वहीं से आवाज़ लगाई, आज खाना भी मिलेगा या भूखे ही मिल जाना होगा? रुमाल से ललाट का पसीना पोंछती हुई मिसेस चोपड़ा निकली। कोई आराम तो कर नहीं रही थी जो यूं झल्ला रहे हो। पापा के लिए कमरा ठीक कर रही थी। पाँच बजे तो गाड़ी पहुंच ही जाती है और खाने के बाद तो मुझसे यह सब होता नहीं। मिस्टर चोपड़ा चुपचाप बैठे रहे। सब्जी परोसते परोसते ही वे बोली, देखो मैं तरकारियां बना दिया करूंगी, पर तुम ये सोचो कि सारे घर की चपातियां भी सेकूं सो मुझसे नहीं होगा। तंदूर पर आटा भेज दिया करूंगी, पता नहीं पापा को पसंद भी आएगा या नहीं। पम्मी से तो कुछ मदद मिलने से रही, उसके तो दिमाग ही आजकल आसमान पर रहते हैं, करना तो सब मुझे ही अकेले होगा। मिस्टर चोपड़ा अभी जल्दी में थे, सो इस बहस में पड़ना ही नहीं चाहते। सुनो, ना हो तो मिल के कैंटीन से एक कुक का इंतजाम कर लो, बस एक सप्ताह के लिए, फिर तो अपना कुक आ ही जाएगा। खाना बनाने वाले का इंतजाम हो जाए तो विनय को थोड़ा बहुत घुमा फिरा भी देंगे। कुल पंद्रह दिनों की तो छुट्टियां हैं। बेचारे की चिंता के मारे उनसे रोटी तक नहीं निकली जा रही थी। देखो कोशिश करूंगा, पर इस समय जरा मुश्किल ही होगा। अक्टूबर ही तो यहाँ का सीज़न होता है, रोज ही तो पार्टियां और डिनर होते हैं। फिर भी पूछ कर देखूंगा। और क्या, मैं भी तो यही सोच रही थी कि यह सप्ताह तो खेल कूद, हंसी मजाक, गाना बजाना, सैर सपाटे, पिकनिक पार्टियों में ही निकलेगा। घर में तो खाना बनेगा नहीं, सो कुक को भी छुट्टी दे दी, वरना आज खाना देर से खाया था, इसलिए कॉफ़ी और लेटने का प्रोग्राम रद्द करके मिस्टर चोपड़ा तुरंत ही मिल के लिए निकल गए। मिसेस चोपड़ा को उनका यूं घड़ी के कांटे से बंधे बंधे मिल जाना कभी भी सुहाया नहीं। अरे मिल में नंबर दो है।
समय की ऐसी पाबंदी तो अर्दली चपरासी भी नहीं रखते। पता नहीं वहाँ जाकर कुक के लिए कोशिश भी करेंगे या नहीं। आदिवासियों के बीच बसी पेपर मिल की यह बड़ी सी बस्ती, जिसके अधिकतर लोग शहर कस्बों से आए हुए हैं। वैसे इतने बरसों में यहाँ भी शहर की काफ़ी सुख सुविधाएँ जुटा ली गई हैं। बच्चों के लिए खूबसूरत पार्क और आदिवासी आए आए हैं। स्विमिंग पूल युक्त आलीशान क्लब है। अंग्रेजी मीडियम का एक हायर सेकेंडरी स्कूल भी है, लेकिन पिछले कुछ सालों में से यहाँ दून स्कूल की लहर आई हुई है। सो जोड़ तोड़ करके जैसे तैसे अफसरों ने अपने बेटे या तो वहाँ पहुँचा दिए हैं या फिर पहुँचाने की मशक्क़त में लगे हैं। पुरुषों को तो मिल व्यस्त भी रखती है और काम करने का संतोष भी दे ही देती है, लेकिन महिलाओं के पास अपना कहने को तो कुछ नहीं, इसलिए पतियों के पद को ही सिर पर ढोए ढोए इतराती इठलाती रहती हैं। किसी भी पार्टी या क्लब में घुसते ही एक ही नज़र में सबके गहने कपड़े आंक लेने की दक्षता उन्होंने ज़रूर हासिल कर रखी है, जो कभी उनके मन में ईर्ष्या तो कभी दर्पयुक्त संतोष भर देती है। अक्टूबर अक्टूबर का महीना इन लोगों का सबसे बड़ा त्यौहार होता है। बाहर पढ़ने वाले बच्चे घर आते हैं और आठ दस दिन तो सिर्फ जश्न का माहौल रहता है और इसी त्यौहार पर पापा आ रहे हैं और कुक छुट्टी पर। उनका मन हो रहा था कि माथा कूट ले वे अपना। भारी कदमों से वे भीतर लौटी ही थी कि तभी फ़ोन की घंटी घनघना उठी। अरे कौन? शम्मी बोल, क्या खबर है? कौन सी साड़ी? अरे हम तो शाम की पार्टी में आ ही नहीं सकेंगे। क्यों? फादर इन लॉ आ रहे हैं शाम को। ओ, अब जब तक वे हैं तब तक क्लब पार्टी सब बंद ही समझो। अब यह तो आने पर ही पता लगेगा कि कितने दिन ठहरेंगे। ग्रीन टॉप्स चाहिए? कौन सी साड़ी पहन रही है? देख जरा कर्नल से बचकर रहना, नज़रों से ही निकल जाएगा। हम्म धत, क्या सच बता रही है? अच्छा किसी को भेज दे, टॉप्स दे दूंगी। और कुछ चाहिए? बाय। रिसीवर पटक कर वे पलंग पर लेट गई। शाम की पार्टी की काल्पनिक तस्वीर ने उनके मन के अवसाद को और अधिक बढ़ा दिया। पड़े पड़े खिन्न मन से वे हफ्ते भर का मेन्यू बनाने लगी। शाम को पापा आए। सिर पर पल्ला डालकर उन्होंने पैर छुए तो उन्होंने आशीर्वाद की झड़ी लगा दी। मिसेस चोपड़ा गाड़ी से उतरते हुए सामान को देखकर अनुमान लगाना चाह रही थी कि पापा का पड़ाव कितने दिन का होगा। गाड़ी में से फलों के टोकरे और मिठाई के डब्बों का ढेर निकला तो बोली, अरे यह इतना सब आप क्यों ले आए हैं? यह तो कुछ भी नहीं, विनय भी तो आया हुआ है, पम्मी है, तुम हो, फिर कॉलोनी में बांटना। कॉलोनी में तो सब घर अपने घर जैसे ही होते हैं, यही तो सुख है यहाँ की ज़िंदगी का। एक बार सामान अच्छी तरह देखकर वे अंदर चले गए। नौकरों ने फटाफट उनके सामान कमरे में जमा दिया। चाय का सामान लगाकर मिसेस चोपड़ा अंदर जाने लगी तो उसे रोकते हुए बोले, चल कहाँ दी बीना, तुम भी साथ बैठो, मैं यहाँ खाने पीने नहीं, तुम लोगों के साथ रहने आया हूँ। जी जी मैं ज़रा खाने की तैयारी करूँगी, बात यह है कि छुट्टी पर गया है। अच्छा तो खाना तुम बनाओगी? गुड गुड, तुम्हारे हाथ का बना खाना खाए तो अरसा हो गया, पर देखो खाना बहुत सादा बनेगा, कोई झंझट नहीं करोगी, और वह भी चाय पीने के बाद।
मजबूरन मिसेस चोपड़ा को बैठना पड़ा। बच्चे कब तक लौटेंगे क्लब से? सच पूछो तो बच्चों को देखने ही चला है। आठ बजे तक लौटेंगे। वो क्या था ना कि मैच था विनय का, वरना आज मिस्टर चोपड़ा बच्चों को आज घर ना रोकने की सफाई दे रहे थे। ठीक है ठीक है, बच्चों को उनके काम में लगा रहने दो। शाम को पम्मी और विनय लौटे तो पम्मी ने तो झुककर प्रणाम किया, लेकिन विनय के हाथ जोड़ने के ढंग में अदब कम, लापरवाही ज़्यादा थी। पापा ने उसे अपने पास बुलाया, बाहों में भरकर हंसते हुए कहा, दून स्कूल में तुम्हें क्या सिखलाया? यह तो हम बाद में मालूम करेंगे, लेकिन बड़ों को प्रणाम कैसे करते हैं, इसे तो भुला ही दिया। मिसेस चोपड़ा के चेहरे पर हल्का सा तनाव खिंचा है। चोपड़ा ने विनय को झिड़का, बाबा के पैर छुओ विनय। विनय ने पैर छू दिए। पापा ने उसे सीने से चिपकाकर प्यार किया। रात को मेज पर खाना लगा। अरे बहुरानी ने तो ढेर सारे पकवान बना डाले। गद गद भाव से पापा बोले, मैं कोई मेहमान थोड़ी हूँ भाई, घर का आदमी हूँ, फिर तुम्हारा कुक भी तो नहीं है, इतना सब करने की क्या जरूरत थी? जो दो तीन साल में एक बार आए वह मेहमान तो हुआ। आप हमेशा यहाँ रहते तो घर के होते, लेकिन आपको शायद अकेले रहना अच्छा लगता है। अपनी प्रशंसा में मिसिस चोपड़ा के चेहरे पर जो मुस्कान छिटक पड़ी थी, उसी का सहारा लेकर चोपड़ा ने एक वाक्य और जोड़ दिया, वरना यह कोई उम्र है आपके अकेले रहने की? और अपनी बात की प्रतिक्रिया देखने के लिए वह पापा की जगह बीना का चेहरा देखने लगे। सारे लाड़ प्यार के बावजूद पापा के व्यक्तित्व में एक ऐसी दबंगई है जो शुरू से ही बीना को त्रस्त करती रहती है। माँ भी हमेशा उनसे डरकर ही रही, लेकिन वे जब तक लड़ भी लेती थी। बीना केवल डरती है और डरने से ज़्यादा खींचती है, झल्लाती है। देखो भाई, उसूल है मेरा, खुद भी स्वतंत्र रहो और दूसरों को भी स्वतंत्र रखो। अलग रहता हूँ इसलिए ना साथ रहने की मनोहार हो रही है, और साथ रहने लगूँ तो वाक्य को अधूरा ही छोड़कर वे हंसने लगे। अनकहे शब्दों ने सबको मौन कर दिया। अच्छा पम्मी, तुमने इसमें से क्या बनाया है? बातचीत का माहौल बदलने के लिए उन्होंने पूछा। जी मेरा यह फाइनल ईयर है, कुछ भी ना करने की सफाई देते हुए थोड़े झिझक भरे स्वर में पम्मी ने कहा। अरे पर अभी तो अक्टूबर है भाई, और फिर जब कुक भी नहीं है तो माँ के साथ काम में हाथ बटाना चाहिए ना, इट्स योर ड्यूटी. पापा के स्वर में हमेशा की तरह आदेश का पुट था। बिना इस बात की चिंता किए कि सामने वाला उसे दादा के सहज स्वाभाविक लाड़ भरे अधिकार के साथ ले भी रहा है या नहीं। चोपड़ा जानते हैं कि बीना खुद चाहे पम्मी के निखट्टूपन को लेकर सारे दिन झिकती रहे, पर कोई दूसरा कुछ भी कहे उसे बर्दाश्त नहीं होता। इस मामले में वह सौ फीसदी माँ है, इसलिए बात का सिरा चोपड़ा ने संभाला।
अगस्त में इसे टाइफाइड हो गया था, सो क्लास में काफ़ी पिछड़ गई थी। हम लोगों ने ही कह रखा है कि जब तक बराबर नहीं हो जाती सब तरफ सब तरफ से ध्यान हटाकर बस पढ़ाई में ही लगी रहो। टाइफाइड? टाइफाइड हुआ और तुम लोगों ने सूचना तक नहीं दी? अरे आप वहाँ बेकार परेशान होते, फिर कोई सीरियस मामला तो था नहीं। और अब बहुत खुश हो रहा हूँ कि घर की बच्ची बीमार है, मुझे खबर तक नहीं। बहुत गलत बात है यह तुम लोगों की। अच्छा ठीक है, अब से मैं आपको सर्दी जुकाम की खबर भी भेज दिया करूँगा। बस। अरे आप तो बिना के हाथ का ही पुलाव खाइए। और हंसते हुए चोपड़ा ने पुलाव की प्लेट पापा के सामने कर दी, यह जानते हुए कि पापा जहाँ गलत बातों के लिए डपटने से नहीं चूकते, वहीं अच्छे कामों की तारीफ करने में भी कंजूसी कतई नहीं बरतते। खाना तुम सचमुच बहुत अच्छा बनाती हो बीना, तभी तो मैं मनाया करता हूँ कि कुक छुट्टी पर ही रहा करे तो कम से कम खाना तो लाजवाब मिले। इतनी देर से गुमसुम बैठी बीना के चेहरे पर स्निग्धता में लिपटी मुस्कान फैल गई। पम्मी बिटिया, एक दिन आपको भी अपने हाथ का खाना खिलाना पड़ेगा दादाजी को, देखे तो सही हमारी बिटिया कैसा खाना बनाती है। तब तो दादाजी आपको भूखा ही रहना पड़ेगा। और विनय जोर जोर से हंसने लगा। क्यों भूखा रहना पड़ेगा भाई, बस इम्तिहान खत्म होते ही मैं कुकिंग क्लास ज्वाइन करने वाली हूँ। बीना ने बात संभाली। अरे मुझे कोई पकवान थोड़े ही खाने हैं, तुम तो बस दाल रोटी खिलाओ। बिटिया के हाथ की दाल रोटी भी पकवान से कम नहीं लगती। दाल रोटी? और विनय हंसने लगा। दीदी के हाथ की तो चाय भी अगर कोई पिए तो चाय पीना ही छोड़ दे। शट अप, शब्द कम लेकिन आंखों से बुरी तरह घुड़का पम्मी ने। यह मैं क्या सुन रहा हूँ पम्मी, तुम क्या मामूली खाना भी नहीं बनाना जानती? बहुत गलत बात है, अब तुम कोई इतनी छोटी बच्ची नहीं हो। पापा का स्वर फिर आदेश देने वाला हो गया। बीना, यह तो तुम्हारी जिम्मेदारी है, तुमने क्या यह भी नहीं सिखाया पम्मी को? बीना के चेहरे की एक एक रंग को पहचानने वाले चोपड़ा ने प्रसंग बदलने के लिए बात को तुरंत इलाहाबाद की ओर मोड़ दिया। वहाँ का घर, बागीचा, नौकर, कुत्ता, मिलने जुलने वाले और खाना खत्म होने तक पापा को इसी में हिलाए रखा। रात को लेटते ही बीना ने कहा, मैं तो थक गई बाबा, पाँच बजे से नौ बजे तक गैस के सामने खड़ी रही हूँ लगातार। तो इतनी चीज़ें क्यों बनाई? बना दी इसलिए कह रहे हो, नहीं बनाती तो जाने क्या क्या सुनने को मिलता। चोपड़ा तो और भी बहुत कुछ सुनने को तैयार बैठे थे, लेकिन तभी फ़ोन की घंटी बजी। लो तुम्हारा ही है। चोपड़ा ने रिसीवर बीना के हाथ में दे दिया। कौन? शम्मी। अच्छा बता, कैसी रही पार्टी? मजाक? क्या ठीक ही तो कह रही थी। फिर खिलखिलाकर हंसी, लेकिन फिर पता नहीं उधर से क्या पूछा गया। स्वर में जाने कितनी निराशा, हताशा, व्यथा उभर आई। क्या मालूम हमारा ये सीज़न तो बेकार ही हो गया। चोपड़ा ने तय कर लिया था कि इस समय वे कुछ नहीं बोलेंगे, सो एक दो मिनट प्रतीक्षा करने के बाद बीना ने करवट बदली और सो गई।
दूसरे दिन सवेरे चोपड़ा किसी ज़रूरी काम से बहुत जल्दी ही मिल चले गए तो पापा अपने कमरे में अखबार के साथ अकेले ही चाय पी रहे थे। तभी बाहर से पम्मी के चिल्लाने की आवाज़ आई, आया, मेरी ड्रेस अभी तक प्रेस नहीं की? तुम्हें टाइम का कुछ होश भी रहता है या नहीं? देर नहीं हो रही मुझे? मैं कहती हूँ छोड़ दो सारे काम, पहले आकर मेरी ड्रेस प्रेस करो। कितनी बार तो समझा दिया कि सात बजे मेरी ड्रेस यहाँ हैंगर में लटकी होनी चाहिए, लेकिन हाथ में प्याला लिए दादाजी को आता देख पम्मी चुप हो गई। क्या बात है पम्मी, कपड़े तैयार नहीं हुए? इसे समय का कभी ध्यान ही नहीं रहता। मेम साहब जो कटलेट वास्ते सब्जियां काटने को बोला, साड़ी से ही हाथ पहुंचते हुए दौड़कर आती हुई आया ने जैसे सफाई दी और जल्दी जल्दी प्रेस चलाने लगी। नाश्ते की मेज पर आते हुए पापा ने पूछा, विनय किधर है, दिखाई ही नहीं दिया सवेरे से? बीना ने डरते डरते कहा, वो सो रहा है, छुट्टियों में आता है तो। पापा हंसे, ठीक है ठीक है, छुट्टियां होती हैं तो मस्ती मारने के लिए ही। फिर मेज पर नज़र डालकर कहा, लो फिर कटलेट तैयार। तुम क्यों इतनी झंझट करने में लगी हो, टोस्ट बनाकर रख देती बस। झंझट कैसी, आप खाइए ना। और जैसे ही बीना मुड़ने लगी, तुम तो साथ बैठो बीना, अकेले बैठकर मुझसे बिल्कुल नहीं खाया जाता। बीना लौट आई। कटलेट की गुणगाथा के बीच पापा ने पूछा, तुम्हारे यहाँ कितने नौकर हैं? एक कुक है, एक आया है और ऊपर का काम करने के लिए ये लड़का है किशन। ड्राइवर और माली तो मिल की तरफ से है। घर में तीन नौकर ज़्यादा नहीं है? ज़्यादा? इतने नौकर तो रखने ही होते हैं, आखिर इनकी पोजीशन। नौकर अपने लिए रखे जाते हैं या पोजीशन के लिए? इन फालतू के दिखावे के चक्कर में तुम बच्चों का भविष्य नहीं खराब कर रही। सोलह सत्रह साल की लड़की अपनी ड्रेस तक प्रेस नहीं कर सकती, चाय नहीं बना सकती, आगे चलकर क्या होगा इनका? कुछ सालों बाद घरेलू नौकर नहीं मिलेंगे, शहरों में तो अभी ही संकट है। तब हाथ से काम करने की आदत डलवाओ बच्चों में अभी से, कम से कम अपने छोटे मोटे काम तो इन्हें खुद ही करने चाहिए। फोन की घंटी ने बीना का उद्धार किया। उधर नीलू की आवाज़ थी, कल पम्मी ने बताया, हाय हाय आपकी तो सारी छुट्टियां ही बेकार चली जाएंगी, हमारे लायक कुछ काम हो तो बताइए। इस समय क्या कर रही हो? नाश्ता खिला रही हूँ और डांट खा रही हूँ। समझ में नहीं आता कि ये लोग दूसरों की ज़िंदगी में इतना दखल क्यों देते हैं। अरे भाई तुमको जैसे रहना हो तुम रहो, हम जैसे रहे हैं हमें रहने दो। हम कोई बच्चे हैं जो बात बात में उपदेश पिलाते रहेंगे। देखो तुम सबको बोल देना कि फ़ोन दोपहर में किया करें, वरना एक भाषण इस पर हो जाएगा। और बीना वहीं बैठ गई। दोपहर में चोपड़ा की गाड़ी आकर रुकी तो पापा बागीचे में बागबानी कर रहे थे। देखो तुम्हारी बहुत सारी क्यारियां और पौधे मैंने ठीक कर दिए, और हाथ झाड़कर चोपड़ा के पीछे पीछे अंदर आ गए। चोपड़ा ने भीतर घुसते ही पहले घर का माहौल सूंघा, बीना के चेहरे का जायजा लिया, फिर खाने की हाँक लगाई। अखबार की खबरें, मिल की समस्याएं, मजदूरों की मांगों ने डाइनिंग टेबल के आसपास थोड़ी सहजता जरूर बिखेरी, पर बातों को तो फिर वहीं आना था। काका, तुमने विनय को दून स्कूल भेज दिया, अच्छा किया, पर यह भी तो देखो कि वह सीख क्या रहा है। बीना का चेहरा खिंचने लगा। क्यों, आपने परीक्षा ले डाली क्या उसकी? चोपड़ा ने हंसते हुए पूछा। बच्चों की परीक्षा लेना तुम्हारा काम, मुझे तो कुछ कहना है तुम लोगों से, कहूँगा। बीना के चेहरे पर आसपास तनाव मंडराने लगा। दूसरे दिन नाश्ता करके चोपड़ा मिल चले गए तो पापा दो घंटे तक बागबानी करते रहे। धूप की गर्मी ने ही उन्हें वहां से उखाड़ा। किशन बेटे, एक गिलास शिकंजी तो लाओ। फिर आवाज़ जरा ऊंची करके बोले, बीना खाना बिल्कुल सादा बनाना। शिकंजी लेकर बीना ही आई, हंसकर बोले, मैंने तुम्हारी सारी क्यारियां और पौधे ठीक कर दिए। एक सप्ताह बाद माली लौट आएगा, आप क्यों परेशान हो रहे हैं? हॉबी है यह तो मेरी। अच्छा, तुम खाली समय में क्या करती हो? समय तो बहुत मिलता होगा तुम्हें। कोई हॉबी कुछ तो करना चाहिए तुम्हें, समथिंग यूजफुल। मैं कहता हूँ बागबानी करो, इससे बढ़िया और कोई हॉबी नहीं हो सकती। एक एक पौधे से बच्चों जैसा लगाव हो जाता है। बीना ने गिला, खाली गिलास लिया और चुपचाप भीतर चली गई। दोपहर में खाने की मेज पर फिर तीनों। विनय मैच के लिए क्लब चला गया था तो पम्मी पहले ही खाकर अपने कमरे में। अखबार की खबरें, मिल की समस्याएं, मजदूरों की मांगों से वातावरण थोड़ा सहज तो जरूर बना रहा, लेकिन बात को फिर किसी नुकीले बिंदु पर आना ही था। काका, तुमने विनय को दून स्कूल भेजा, अच्छा किया, पर यह भी तो देखो कि वह क्या सीख रहा है। बीना का चेहरा फिर खींचने लगा। आपने क्या फिर परीक्षा ले डाली क्या उसकी? चोपड़ा ने हंसते हुए पूछा। सो तो ली, पर इसमें कोई शक नहीं, बहुत होशियार है वह पढ़ने में। I am really proud of him. तो फिर प्रश्नवाचक चिन्ह चोपड़ा और बीना के चेहरे पर लटक गया। कभी गौर किया तुम लोगों ने कि वह नौकर के साथ कैसे बात करता है? इडियट, बुड़बक, उल्लू, उसे मामूली सी तहजीब तो सिखाओ। यह तो तुम लोगों को सिखाना होगा। बीना बच्चों की ट्रेनिंग की जिम्मेदारी तो तुम्हारी है। बीना उठी और एकदम अंदर चली गई। अरे बीना को क्या बुरा लग गया? पर मैंने कोई गलत बात तो नहीं की। नहीं नहीं, बस विनय को लेकर वह जरा टची है। फिर बातों का कोई सिलसिला जमा ही नहीं। रात को चोपड़ा काफ़ी तैयारी करके ही अपने कमरे में घुसे थे। आखिर क्या चाहते हैं पापा, सब नौकरों को निकाल दूं और फेटा कसकर घर धंधे में जुट जाऊं? डंडा लेकर सारे दिन बच्चों को कूटती पीटती रहूं? मैंने बच्चों को कुछ सिखाया नहीं, मेरे बच्चे उज्जट गंवार हैं। बस तीन दिन तक कैसे कैसे प्रोग्राम होते रहे, पर मैं गई नहीं, सोचा उन्हें बुरा लगेगा। और इनाम मिला क्या या तमगा? पापा परसों की गाड़ी से जा रहे हैं। कुछ देर की चुप्पी। वैसे हम ना माने या हमें बुरा लगे यह बात दूसरी है, वरना उन्होंने जो कहा। खैर अब तुम सो जाओ। पापा गए तो दूसरे दिन ही अफसरों की बीवियां आई और मिसेस चोपड़ा से अपनी निकटता और अपना सरोकार जताने के लिए उन्होंने घोषणा की कि दो दिन बाद ही एक पिकनिक होगी। मिल खुल जाने के, के कारण केवल स्त्रियों की, कम से कम एक कार्यक्रम तो आपके लिए भी होना चाहिए बीना जी।
आप बहुत थकी हुई लग रही हैं मिसेस चोपड़ा। लगूंगी नहीं, जमकर परेड हुई है, ऊपर से खाने को डांट और पीने को लेक्चर, बोर करके रख दिया। अच्छा अब एक दिन आप आराम कीजिए, फिर पिकनिक में आपकी सारी बोरियत दूर कर देंगे। देखिए पम्मी को ज़रूर लाइए, मैं उसकी पसंद की ही चीज़ बनाकर लाऊंगी। हाँ, पम्मी से गाना भी तो सुनेंगे, उसके गाने के बिना तो रौनक ही नहीं होगी पिकनिक में। मैं क्या बना कर लाऊं? अरे आपकी थकान उतारने के लिए तो पिकनिक कर रहे हैं, आपको थकाने के लिए। लेकिन पम्मी को ज़रूर लाइए। अपनी निकटता के नहले पर दहले मारती अफसरानियाँ लौटी तो बिना फिर अपने पूरे कद के साथ मिसेस चोपड़ा बन गई। उन्होंने किशन से कहकर पम्मी को बुलवाया। सुनो पम्मी, लेडीज़ क्लब की ओर से पिकनिक रखी गई है परसों। अब तो सारे प्रोग्राम खत्म हो गए, अब कैसी पिकनिक? अरे मैं किसी प्रोग्राम में नहीं जा पाई, सो मेरे लिए ही रखी है ये पिकनिक। एक संतोष भरा दर्प झलक रहा था उनके चेहरे पर। अरे वाह, तो जाइए फिर आप, पम्मी ने कहा। तुझे भी चलना है, सब लोग बहुत कह कर गई हैं, फिर तुझे क्या परेशानी है, स्कूलों की तो छुट्टी है अभी। मैं क्या करूँगी आप लोगों की पिकनिक में जाकर? पिकनिक में? पिकनिक में क्या किया जाता है, घूमना फिरना? आपके दोस्तों के साथ घूमूंगी मैं, मुझे नहीं जाना पिकनिक में। लौटने के लिए पम्मी मुड़ी ही थी कि मिसेस चोपड़ा ने डपटा। अरे चल कहाँ दी, अच्छी तरह कान खोल कर सुन लो, परसों पिकनिक में चलना है। नीलू तेरी पसंद की चीज़ बनाकर लाएगी, इतना कहकर गई है बेचारी। तो नीलू आंटी से कहिए यहीं भिजवा देंगी, मैं खा लूँगी। मैं जितना गम खाती जाती हूँ देखती हूँ उतना ही दिमाग आसमान पर चढ़ता चला जा रहा है तेरा। मेरी दोस्तों के बीच घूमने में तेरी हेटी होती है। ललाट पर तीन सल डालकर पम्मी होठों में जो बुदबुदाई सुनाई नहीं दिया। इसके बाद दूसरे दिन तक मिसेस चोपड़ा कभी प्यार से तो कभी फटकार से बराबर पम्मी को आदेश देती ही रही। उसे पिकनिक पर चलना है कि वह कोई बहाना नहीं सुनेगी। मनमानी करने की कोई सीमा भी होती है, लेकिन पिकनिक वाले दिन सवेरे दूध पीते समय पम्मी ने कहा, मम्मी मैं पिकनिक पर नहीं जाऊंगी, मुझे पढ़ना है। मिसेस चोपड़ा एकदम भभक पड़ी। क्या कहा, नहीं जाएगी? अरे कैसी पढ़ाई कर रही है, मैं खूब समझती हूँ, कुछ बोलती नहीं है तो मत समझना कि कुछ जानती नहीं। ठीक है, नहीं जाना तो मत चल, मैं भी। और फिर गुस्से से वे जाने क्या क्या कहती चली गई। लेकिन नहाते समय उन्होंने तय कर लिया कि वे सारा गुस्सा भी धोकर बहा देंगी और अपना मूड खराब नहीं करना है, वरना पूरी पिकनिक का मज़ा किरकिरा हो जाएगा। सज धज कर बस में बैठी और बस दस कदम ही आगे चली होगी कि उन्हें याद आया कैमरा तो लिया ही नहीं। बस रुकवा कर वह लौटी और जैसे ही अपने कमरे के दरवाजे तक पहुंची उन्हें पम्मी की आवाज़ सुनाई दी, ठिठक गई। समझती क्यों नहीं हो? दादाजी थे तो मम्मी सारे दिन घर में ही रहती थी, कैसे आती? आज पिकनिक पर गई हैं तो आज जरूर आऊंगी। जानते हो, साथ चलने के लिए डांट डांट कर मेरा भुरसक बना दिया। उनका बस चले तो अपने पल्ले से बांध कर रखें। पता नहीं क्या समझती हैं अपने आप को। Really she is becoming a headache this days. Mrs Chopra को लगा जैसे उनके आसपास का सब कुछ घूमने लगा है और उन्होंने किसी तरह दीवार पकड़कर अपने को थामा।